देवता संयूत्त यह संयूत्त त्रिपिटक में संयूत्त निकाए में दिया हुआ है इसमें देवताओ द्वारा भगवान से पूचे गये प्रश्न है एवं भगवान द्वारा बताय गये उत्तर है देवता भगवान से प्रश्न करते है भगवान क्या देने वाला बल देता है क्या देने वाला वर्ण देता है क्या देने वाला सुख देता है एवं क्या देने वाला चक्छू देता है तब भगवान उन प्रश्नों का प्रत्रिप्तर करते है अन्न देने वाला बल देता है अ बस्तोरों का दान करने से वर्ण प्राप्त होता है वाहन यानि सवारी दान करने से सुख प्राप्त होता है तथा प्रदीप या रोशनी दान करने से चक्छुर दान प्राप्त करता है और वह दाता तो सब कुछ प्राप्त करता है जो किसी ग्रह विहिन को उपाश्रे या अम्रत ही प्रदान करता है जो दूसरों को धर्म का उब्देश करता है अब देवगन अगला प्रस्न करते हैं भगवान देवता या मनुष्य दोनों ही अन्न की एकांत तह प्रसंसा करते हैं एसा कोन यक्ष देवता या प्राणी होगा जो अन्न की प्रसंसा न करता हो तब भगवान प्रति उत्तर करते हैं जो अन्नका श्रद्धा पूरुवक प्रसन्न चित्ते से दान करते हैं उन्ही को इस लोक या परलोक में वह अन्न प्राप्त होता है अतह स्वहितेशी पुरूष को मातसर्य या कंजूसी का परित्याक कर यह द्यान अवश्य करना चाहिए जो कि इस लोक में पाप निवारक भी है तता पुन्य फल दायक भी है जिनके सहारे से प्राणी परलोक में इस्थाही निवास प्राप्त करता है अब देवगण अगला प्रस्ण करते हैं भगवान कैसे व्यक्तियों का पुन्य रात और दिन बढ़ता रहता है एवं कैसे धर्मारूड एवं सील संपन्य व्यक्ति सुगती को प्राप्त होते हैं इस प्रस्ण का भगवान प्रति उत्तर करते हैं उद्यानों में तथा वनों में वरक्ष लगाने वाले नदियों पर पुल बनवाने वाले या प्यावू बनाकर जल पिलवाने की विवस्था करने वाले कुवा खुदवाने वाले यात्रियों के लिए उपाशरे या धर्मशाला बनवाने वाले व्यक्तियों के पुन्य रात और दिन बढ़ते रहते हैं एवं धर्म मार्ग पर आरूड एवं शील सदाचार से संपन्य वेक्ती सुगती को प्राप्त होते हैं अब इसके आगे देवताओ के प्रश्ण एवं भगवान के उत्तर क्रम शह उल्ले की थे वह कौन सी वस्तु है जो बुड़ापे तक करना उचित है इस्थिर्ता पाने के लिए क्या उचित है अधिश्थित दरड संकल्पित के लिए शरद्दा उचित है मनुष्यो का रत्न क्या है प्रग्या मनुष्यो का रत्न है चोर किसे नहीं चुरा सकते पुन्य चोरो द्वारा चुराया नहीं जा सकता परलोक में कोन मित् स्वयम द्वारा किये पुन्य ही परलोक में सहायक होते हैं किसके आधार पर सभी प्रत्विवासी प्राणी जीवित रहते हैं सभी प्रत्विवासी प्राणी वर्षा के आधार पर जीवित रहते हैं मनुष्य को कोन उत्पन्न करता है त्रिष्णा मनुष्य को पैदा करती है उसका वह क्या है जो दोड़ता रहता है मनुष्य का चित हमेशा दोड़ता रहता है कौन आवागमन के चकर में पढ़ा रहता है प्रानी आवागमन के चकर में पढ़ा रहता है उसके लिए सबसे बड़ा भह क्या है दुख मनुश्यों के लिए सबसे बड़ा भय है अब आगे देवगन भगवान से प्रश्ने करते है और एवं भगवान प्रति उप्तर करते है कि भगवान कुछित पध यानि कुमार्ग क्या होता है राग को विद्वजन कुमार्ग कहते है वह क्या है जो रात दिन छीन होते रहती है आयू रात एवं दिन छीन होते रहती है कौन सा इसनान बिना जल के किया जा सकता है तपस्या एवं ब्रह्मचर्य का इसनान ही बिना जल के किया जा सकता है पूरुष का साथी क्या होता है शरद्धा पुरुष का साथी है कौन उस पर नियंतरन करता है प्रग्या उस पर नियंतरन करती है किस में अभीरत होकर मनुष्य दुखों से मुक्ती पा जाता है निर्वान में अभीरत होकर मनुष्य सब दुखों से मुक्ती पा जाता है यह समस्त लोग किस बंदन से बंदा हुआ है अब आगे कुरूद के उपर प्रशन उत्तर है किसको काट कर मनुष्य सुक पूर्वक्स हो सकता है किसको काटने के बाद वह शोक मगन नहीं होता कुरूद को काट देने पर मनुष्य को शोक सम्विन होने का कोई अवसर नहीं आत हे गोतम अब आप हमें यह भी बताईए कि आप किस एक धर्म का नाश करने का उब्देश करते हैं हे देवता वर्तमान में मीठा लगने वाले परंतु परिणाम में विश्टुल्य क्रोध का वध या नाश ही आरिजनु द्वारा प्रशस्त माना गया है उसके नस्त होने पर मनुष्य से कभी शोक सम्मिगन नहीं होता